गुड मॉर्निंग बच्चों। कल हमने ए की मात्रा बोर्ड पर सीखी थी, उसका कार्य किया था। आज भाषामणि हिंदी पाठमाला में से ये देखिए, पेज नंबर फोर्टी नाइन, पाठ सात, मेला। ये पाठ बच्चों ए की मात्रा से संबंधित है। ये देखिए, इसका कुछ कार्य दिया है। ये हमने कल शब्द पढ़े थे। ये जो कार्य किया है हमने, कार्य दिया है, ये हम दूसरे वीडियो में करेंगे। पहले हम इस पाठ को पढ़ते हैं और समझते हैं। मेला, मेला बच्चों जहाँ देखिए बहुत सारे लोग बाग की भीड़ होती है और वहाँ पे कई दुकानें लगती हैं, कई तरह की चीज़ें मिलती हैं। सब हँसी खुशी उस मेले में जाते हैं, उसका आनंद उठाते हैं। आप भी कभी मेला गए होंगे। देखिए उसी से संबंधित ये पाठ है, तो चलो हम पढ़ते हैं। शहर के पास मेला लगा था। शहर, एक शहर है जिसके पास में ये मेला लगा था। सभी बच्चे मेला देखना चाहते थे। भाई सभी बच्चों को शौक होता है मेला देखने का, तो बच्चे जो थे वो क्या चाह रहे थे? मेला देखना। रमेश, नेहा, रेशमा और केशव, कितने लोग हो गए? एक, दो, तीन, चार। ये चारों आपस में मित्र थे। स्कूल की ओर से, इस ओर से माने तरफ से, स्कूल की तरफ से मेला देखने गए। जैसे आप स्कूल की तरफ से पिकनिक जाते हैं, उसी तरह से स्कूल की तरफ से रमेश, नेहा, रेशमा और केशव कहाँ गए? मेला देखने, स्कूल की ओर से, स्कूल की तरफ से। मेले की चमक दमक देखते ही बनती थी। चमक दमक माने मेले में जो चहल पहल थी, चारों ओर दुकानें सजी थी, सब सामान खरीद रहे थे, सब खुश थे। यही चमक दमक देखते ही बनती थी। इतनी चहल पहल देखकर सभी खुश हुए।
एक दुकान पर जलेबी बनते देख सबका मन ललचाया। मन ललचाना माने मुंह में पानी आना। ये देखो, ये दुकानें हैं, यहाँ पर एक जगह जलेबी बनते देख सभी को क्या लगा कि चलो हम जलेबी खाएंगे। सबका जलेबी खाने का मन होने लगा। रमेश ने अपनी जेब से तीस रुपये निकाल कर जलेबी खरीदी। जलेबी किसने खरीदी? रमेश ने। कितने रुपए में? तीस रुपए में, थर्टी रुपीज़ में। सबने मिलकर झट से, झट से माने जल्दी से, जलेबी चट कर दी। चट कर दी, खा ली। आगे चलने पर तरह तरह के झूले दिखे। ये देखो, आपको झूला झूलना अच्छा लगता है बच्चों? तो दस दस रुपये देकर सबने झूले का मजा लिया। झूले की टिकट कितनी थी? दस रुपये। तो सबने दस दस रुपये दिए और सबने झूले का मजा लिया। एक जादूगर जादू का खेल दिखा रहा था। जादूगर कौन? जादू का खेल दिखाने वाला। जादू का खेल देखकर बच्चे ताली बजाने लगे। नेहा ने अपने लिए एक गुड़िया खरीदी। गुड़िया किसने खरीदी? नेहा ने। केशव गुब्बारे खरीदकर बहुत खुश हुआ। केशव ने क्या लिया? गुब्बारे। नेहा ने गुड़िया खरीदी और रमेश ने जलेबी खरीदी। सबने अलग अलग चीज़ें खरीदी। रमेश ने पेड़े खरीदे। रेशमा, सॉरी, रेशमा ने पेड़े खरीदे और रेशमा ने पेड़े लिए। सबने मिलकर पेड़े खाए। सूरज ढलने से पहले ही बच्चे स्कूल वापस आ गए। शाम होने वाली थी तो सभी बच्चे स्कूल वापस आ गए। सभी बच्चे खुशी खुशी अपने घर चले गए।
तो बच्चों, ये मेला वाला पाठ हमने पढ़ा। अब देखिए, इसकी जो एक्सरसाइज है, अभी हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो हमने समझा, ये मेले का एक दृश्य है, चित्र है। यहाँ देखिए, सभी लोग मेले का आनंद ले रहे हैं। सभी कुछ ना कुछ खरीद रहे हैं, कोई झूला झूल रहा है, ठीक है? तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। Thank you.